उंटाला का किला, लो मैं ये थोड़ी सी बात बताता हूं आपको। ये ना उदयपुर में एक जगह पड़ती है, वल्लभ नगर बोलते हैं अब तो, किसी टाइम में इसको उंटाला बोलते थे। उंटाला का किला, एक लाइन लिखी होगी कि यह किला अपनी हरावल प्रतियोगिता के लिए प्रसिद्ध रहा है। हरावल क्या होती है आप बहुत अच्छे से जानते हो। आप जानते हो कि सेना का सबसे आगे का जो भाग होता है उसे हरावल कहते हैं। उदयपुर में किला है तो इसका मतलब मेवाड़ के हरावल की बात है। और मेवाड़ के हरावल में कौन रहते थे? आप कहोगे सर सलुम्बर वाले रहते थे। सलुम्बर किसको दिया था? चुंडा को दिया था। तो चुंडा के वंशज कौन हो गए? चुंडावत। कृष्णदास चुंडावत नाम पढ़ते हैं अपने ऐसे। तो चुंडावत हमेशा हरावल में रहते थे। कहा जाता है कि अमर सिंह के टाइम की बात है, maharana pratap के जो बेटे थे ना अमर सिंह, उनके टाइम की बात है। और जहांगीर ने इस किले पे कब्जा कर रखा था, उंटाला किला पे जहांगीर ने कब्जा कर रखा था। और मेवाड़ दरबार में ऐसी बातें चल रही थी कि उंटाला के किले को छुड़वाना है। पता चला कि साहब आजकल जहांगीर की सेना कम है थोड़ी, यहाँ पे नफरी कम है सेना की, और अपने एक अटैक करके इस किले को छुड़वा सकते हैं। तो ठीक है साहब, सेना भेजो मेवाड़ की, उंटाला के किले को मुगलों से छुड़वा लो। तो सेना लेके कौन जाए? तो सेना लेके सलुम्बर वाले जाए, क्योंकि हरावल में तो वो रहेंगे, सलुम्बर वाले चुंडावत हुआ करते थे। तो जैतर सिंह थे उस टाइम, एक जैतर सिंह चुंडावत थे सलुम्बर के सामंत। जैतर सिंह जी कहा कि जैतर सिंह जी आप जाओ अपने चुंडावतों को लेके और जाके किला छुड़वाओ। तो maharana pratap के एक भाई और थे ना शक्ति सिंह, उन शक्ति सिंह के जो वंशज हुए वो हो गए शक्तावत। शक्ति सिंह जी के जो बेटे पोते पड़पोते आगे हुए वो कौन हो गए? शक्तावत हो गए। और उन शक्तावतों का एक नेता था बल्लू। बल्लू खड़ा हुआ, बल्लू ने कहा भाई साहब ये क्या तरीका है, हर बार चुंडावत जाएंगे लड़ने के लिए, हम जाएंगे। तो कहा नहीं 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 नहीं, वो हरावल का अधिकार तो चुंडावतों को मिला हुआ है और चुंडावत ही लड़ने के लिए जाएंगे। क्यों? तो अरे साहब ये बहादुर होते हैं, उसका साहब पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो, एक बार सेवा का मौका अवश्य दे, हम बता देंगे बहादुरी किसको कहते हैं। अब भाई वो भिड़ गए आपस में। चुंडावत, अब चुंडावतों को गुस्सा हो गया, हम जाएंगे हरावल में, शक्तावत के हम जाएंगे। अमर सिंह जी को लगा यार मामला गंभीर हो गया। तो अमर सिंह जी ने कहा ठीक है एक काम करते हैं, दोनों जाओ अटैक करने के लिए, अलग अलग तरफ से अटैक करो, एक अलग तरफ से अटैक करो, एक अलग तरफ से अटैक करो, जो पहले घुस जाएगा हरावल उसकी। यदि चुंडावत किले के अंदर पहले घुस गए तो वेल एंड गुड, चुंडावतों के पास हरावल रहेगी, और यदि शक्तावत घुस गए तो चेंज कर देंगे भाई साहब, चुंडावतों से हरावल लेकर किसको दे दी जाएगी? शक्तावतों को दे दी जाएगी। क्या ठीक। शक्तावतों ने बल्लू के नेतृत्व में उधर से अटैक किया जिधर उंटाला के किले का गेट था, मेन गेट जिधर से था उधर से अटैक किया, और जो चुंडावत थे उन्होंने दीवार वाली साइड से अटैक किया। इन्होंने कहा अपने दीवार तोड़ के घुसेंगे, उन्होंने कहा गेट तोड़ के घुसेंगे। पहले के किलों के गेट एक तो बहुत मजबूत होते, फिर हर गेट के आगे लोहे की सूलें लगाई जाती थी, लोहे की कीलें लगाते थे, लंबी लंबी लोहे की कीलें लगी होती थी ताकि जल्दी से गेट तोड़ ना सके। तो ऐसे गेट को तोड़ने के लिए क्या किया जाए, तो ऐसे गेटों को हाथी से तोड़वाते थे।
हाथी टक्कर मारता आगे गेट के, तो आप कहोगे सर हाथी की भी तो सूलें लगती है। हाँ, हाथी की भी सूलें लगती है, इसलिए हाथी को शराब पिला के लाया करते थे, दारू पिला के एकदम गह गूच करके लाया करते थे हाथी को, और शराब पिया हुआ हाथी तोड़ दिया करता था। इसीलिए तो हाथी के बारे में कहा जाता है मदमस्त हाथी, कि मद पी के मस्त हो जाता है। इसीलिए तो फिर राजस्थानी के अंदर दो है, गह भरियो गजराज मद छकियो चले मत है, कुकरिया बेकाज रोहे भूसे क्यों राजिया। कि गह भरियो गजराज, कि गारों से भरा हुआ गजराज मद छकियो चले मत है, मद में छका हुआ अपनी मस्ती में चलता रहता है वो हाथी, आराम से डगमग डगमग करता आराम से चलता रहता है। गह भरियो गजराज मद छकियो चाले मत है, कुकरिया बेकाज रोवे भूसे क्यों राजिया। पर कुत्ते पता नहीं क्यों उस हाथी को देखकर भौंकते रहते हैं। तो कृपाराम जी खिड़िया का जो राजिया दोहा लिखा, उनका एक दोहा याद आता है। तो भाई वो हाथी को शराब पिला के लाए, हाथी को शराब पिला के लाए, दूर से भगा के लाए, शक्तावतों की तरफ, वो गेट की तरफ शक्तावत खड़े थे, भगा के लाए और हाथी की टक्कर मरवाई। पर भाई साहब उंटाड़ा वाले किले की जो सूलें थी वो इतनी तीखी थी कि हाथी की दारू उतर गई एक में। अब हाथी को दोबारा भगा के लाए, हाथी पास में आगे खड़ा हो गया, हाथी आगे नहीं जाए। तो क्या हाथी यदि टक्कर नहीं मारेगा तो गेट नहीं टूटेगा, गेट नहीं टूटेगा तो अंदर कैसे घुसेंगे? अब क्या किया जाए? उधर समाचार मिलेगा साहब वो चुंडावत तोड़ देंगे दीवार उधर, और चुंडावतों ने यदि दीवार तोड़ दी वो अंदर घुस जाएंगे, फिर अपने को हरावल नहीं मिलेगी। तो ये जो बल्लू था ये उस गेट के आगे खड़ा हो गया। उसने कहा मेरी पीठ पे मरवाओ टक्कर, मेरी पीठ पे टक्कर तो हाथी मार ही देगा, यहां तो सूले चुभेगी नहीं, तो तेरी पीठ पे भी टक्कर लगेगी तो तू सूलों के भिड़ेगा जाके और सूले तेरे आर पार हो जाएगी। इसने कहा हो जाए तो हो जाए, एक आदमी मरेगा पर तुम तो अंदर घुस जाओगे। बल्लू उस चिपक जाता उस दरवाजे के, हाथी की बल्लू के पीठ पीठ पर टक्कर मरवाते हैं, सूलों में झूल गया था वो, पर वो बहादुर हाथी की टक्करों को झेलता रहा, केवल इसलिए कि हरावल हमें मिल जाए। उधर ये समाचार उन चुंडावतों को मिला, अब दीवार अपने से टूट नहीं रही, गेट टूटने वाला है, बल्लू इस प्रकार आगे झूल गया, गेट टूटते अंदर घुसेंगे सकता हो तो हरावल अपने हाथ से चली जाएगी। और जैतर सिंह को लगा कि यार क्या निर्बल दिन आए, क्या बुरे दिन आए हैं, चुंडावतों को हरावल का अधिकार जो कि लाखा जी दे के गए थे आज दिन तक चला आ रहा है, अब हमारे हाथ से निकल जाएगा। आने वाली पीढ़ियां थू थू करेगी कि बीच में बेलखने हुए थे कुछ, जिनकी वजह से हरावल हमारे पास में नहीं रही। और जैतर सिंह ने अपने पास खड़े सैनिक से कहा कि तू मेरी गर्दन काट के अंदर फेंक दे। तो अंदर कैसे? तो अंदर पहले घुसना चाहिए ना, मेरी गर्दन अंदर पहले चली जाएगी। कहते पास खड़े सैनिक ने जैतर सिंह की गर्दन काट के अंदर फेंक दी थी। उधर शक्तावत गेट तोड़ के जैसे अंदर घुसे, यह सम आगे आगे जैतर सिंह वाली गर्दन पड़ी थी। उसने कहा तुम्हारा ध्यान किधर है, तुम्हारा हीरो इधर है।
नजर न पुगी उन जगह गोलो पड़ियो न आए, पावा स्यू पहली घणो सिर पड़ियो गढ़ जाए। जहां तक अभी तक नजरें नहीं पहुंच रही थी, गोले नहीं पहुंच रहे थे, पांव जिस धरती पर अभी नहीं आए थे, जतर सिंह का सर अब वहां पर पड़ा हुआ था। उसके बाद वो हरावल हमेशा से चुंडावतों के पास में रही थी। तो ये अमर सिंह प्रथम के समय की घटना है जब ऊंटाला के किले में हरावल प्रतियोगिता आयोजित की गई थी।